नमस्कार, डॉक्टर्स डे है आज और हम डॉक्टर्स से बात कर रहे हैं। इसी बीच हम पहुंचे हैं डॉक्टर अजीत के पास, लैप लैप्रोस्कोपिक सर्जन हैं सदर अस्पताल में। डॉक्टर्स का काम, डॉक्टर्स को धरती का भगवान कहते ही हैं और उनका काम ही होता है इलाज करना, लेकिन कुछ डॉक्टर्स अपने स्वार्थ से ऊपर उठकर काम करते हैं और समाज सेवा कह सके तो कहें तो करते हैं। उन्हीं में से एक आते हैं डॉक्टर अजीत। इन्होंने कई तरह के एग्जाम्पल सेट किए हैं कोरोना काल के दौरान, कई तरह की इनके उपलब्धियां जो हैं अखबारों में, अखबारों की सुर्खियां बनी। फिलहाल तो पहले तो सर बहुत बधाई doctor।
Thank you, thank you very much.
Sir, एक डॉक्टर होने के नाते, क्योंकि इलाज करना आप लोगों का काम ही है, लेकिन जिस तरह से आप समाज सेवा की भावना से इलाज कर रहे हैं, कैसे संभव?
देखिए, एक फीलिंग मेरे मन में अक्सर रहती है कि मैं ranchi में ही पला बड़ा हूँ और मेरा जन्म भी यहीं हुआ है, तो ranchi को लेके एक सॉफ्ट कॉर्नर अक्सर मेरे दिल में रहता है। और मेरी पूरी पढ़ाई ranchi में ही हुई है। मैंने स्कूलिंग भी यहीं से किया है, ट्वेल्थ भी यहीं से किया है, M B B S P G की पढ़ाई भी ranchi रिम्स से की है। तो एक सॉफ्ट कॉर्नर अपने ranchi, अपने शहर और अपने jharkhand वासियों के लिए तो बिल्कुल है। दूसरी बात है कि मैं एक मिडिल क्लास फैमिली से आता हूँ, तो इस कारण से भी मैं लोगों का दुख दर्द को थोड़ा समझने में आसानी होती है मुझे, उनके दुख को समझने के लिए, इसलिए वही फीलिंग के साथ मैं इलाज करता हूँ तो थोड़ा काम आसान हो जाता है।
कोरोना काल जब था उस वक्त एक दो स्टोरीज जो आपकी काफ़ी चली, वो मुझे आज भी याद है। एक माता जी को आपने उनके घर तक पहुंचाया था, एक लड़के को सत्तावन दिन तक रखा हॉस्पिटल में, लगा कि वो नहीं बचेगा, उसके बाद भी कैसे उन लोगों का इलाज किया, कैसे इस दौरान क्या परेशानी आई?
देखिए, सेकेंड वेव जो था उसने हमें बहुत कुछ सिखाया। सेकेंड वेव एक वार लाइक सिचुएशन था जहां हमें एक योद्धा की तरह लड़ना, लड़ने के लिए तैयार होना था और बहुत जल्दी से हम लोगों ने खुद को अडेप्ट किया। अपने घर वालों से पाँच महीना छः महीना दूर रह के हम लोगों ने आईसीयू में, जनरल वार्ड में मरीजों की सेवा की। और जब एक एक बेड का कीमत था पचास हज़ार साठ हज़ार प्राइवेट अस्पताल में लिए जा रहे थे, उस समय सदर अस्पताल में पाँच सौ बेड का को, कोविड अस्पताल हम लोगों ने चलाया। तीन सौ बेड्स इनिशियली था, बाद में पाँच सौ बेड हो गया और उसमें भी कम से कम साठ सत्तर आईसीयू बेड्स थे। तो आईसीयू बेड्स की कीमत सभी लोग जान रहे थे कि उस समय क्या है। और जब मरीज़ को पंद्रह बीस लीटर ऑक्सीजन की ज़रूरत होती थी तो सभी प्राइवेट हॉस्पिटल्स उसको गवर्नमेंट में रेफ़र कर देते थे। कहिए कि जो क्रिटिकल पेशेंट्स हैं उनको रेफ़र कर दिया जाता था। तो वैसे कंडीशन में हम लोगों ने पुरुषोत्तम कुमार जो बिहार से आए थे, रेलवे एम्प्लॉय थे, उनको हम लोगों ने संतावन दिन, गवर्नमेंट एम्प्लॉय को 57 डेज रख के, उसमें भी 45 दिन के आसपास वो आईसीयू में भर्ती रहे और वो बिल्कुल ठीक होकर गए। और उनकी उम्र भी बहुत ज़्यादा नहीं थी, तीस पैंतीस साल की थी। तो अभी उनका पूरा ज़िंदगी बचा हुआ था और उनको हम लोगों ने बचा के एक अच्छी उपलब्धि प्राप्त की और बहुत खुशी भी हुई उनके घर वालों की खुशी को देख के। और दूसरा जो माता जी थी वो रेलवे कॉलोनी ranchi की रहने वाली थी, जो कोविड के इलाज के लिए हमारे यहाँ भर्ती हुई थी।
पता नहीं किसी कारणवश से उनके घर वालों ने उनका हालचाल नहीं लिया, वो ठीक हो गई। उसके बाद भी हम लोग उनको घर भेजना चाहते थे, कोई आया नहीं ले जाने। अल्टीमेटली लास्ट में मुझे सोशल मीडिया पे डालना पड़ा, फॉलोअप से को भी इन्फॉर्म किया मैंने। तुरंत फॉलोअप के जो सनी सरद जी हैं उनके तरफ से फ़ोन आया कि नहीं उसके घर वालों को पता चल गया है, और मेरे सोशल मीडिया में डालने के आधे एक घंटे के बाद सनी सरद जी ने बता दिया कि वो घर वाले मिल जाएंगे। और सुबह सुबह तक कम से कम सौ डेढ़ सौ, ये एक बहुत बड़ा पॉजिटिव चीज़ है कि सौ डेढ़ सौ कॉल और मैसेजेस मुझे आए जिसमें उन लोगों ने बताया कि नहीं ये फ़ोटो जो आपने डाला ये माता जी को हम लोग पहचानते हैं। तो अगले दिन मैं खुद गया ओल्ड एज होम में उनके बेटे को लेके, और ओल्ड एज होम से वापस लाकर उनके घर पे मैंने पहुंचाया।
सर, लेजर ट्रीटमेंट सदर अस्पताल में होने लगा है, बाकी जगह अगर होंगी तो काफ़ी महंगे पड़ जाते हैं इलाज। सदर अस्पताल में आप लोग चूँकि इसमें काम कर रहे हैं तो सुना है बहुत सस्ते में।
सस्ते लेज़र तो लगभग फ्री में हो रहा है। अगर प्राइवेट अस्पताल में एक एक कोई भी सिंपल बीमारी लेता हूँ, हेमरॉइड, बवासीर सभी लोग जानते हैं, बवासीर का प्राइवेट अस्पताल में पैंतीस हज़ार से पैंतालीस हज़ार रुपये ट्रीटमेंट में खर्च आता है, लेज़र ट्रीटमेंट डायोड लेज़र से। हमारे यहाँ वो बिल्कुल मुफ्त होता है। लैप्रोस्कोपी कहीं भी सिंपल से सिंपल लैप्रोस्कोपी पच्चीस तीस हज़ार से शुरू होकर पचास हज़ार, पचपन हज़ार, साठ हज़ार, कॉर्पोरेट हॉस्पिटल्स में एक लाख तक जाता है। हमारे यहाँ वो भी बहुत मिनिमम कॉस्ट जो खर्च है दो तीन चार हज़ार रुपये में हो जाता है। तो अभी ये हमारे सर्जरी विभाग की एक उपलब्धि है कोरोना काल के बाद कि हम लोगों ने लैप्रोस्कोपी सर्जरी करके एक मिसाल कायम किया और बाकी अस्पतालों, सदर अस्पतालों के लिए एक उदाहरण पेश किया है कि अगर वो इच्छा शक्ति रखेंगे तो वहाँ भी शुरू हो जाएगा। और लेज़र सर्जरी स्टार्ट करना कोई बहुत भारी काम नहीं है, थोड़ा ट्रेनिंग की ज़रूरत है जो मैंने खुद से आगे बढ़ के जाकर लिया और मैं यहाँ पे आके मैं सेवा दे रहा हूँ।
अभी आप कहीं भी जाएंगे तो अब इतने एक्सपीरियंस डॉक्टर हो गए हैं आप कि आपको आपकी सैलरी काफ़ी अच्छी खासी हो सकती है, लेकिन फिर भी सदर अस्पताल में ही।
देखिए, जब तक सम्मान मिल रहा है, प्यार मिल रहा है, सैलरी इम्पोर्टेंट नहीं है। जिस दिन वो नहीं मिलेगा उस दिन हम लोग भी प्राइवेट जाएंगे।
और एक मेरा ये सवाल है, अब जिस तरीके से डॉक्टर इलाज में भी जिस तरीके से काला बाजारी, दवाइयों की काला बाजारी होने लगी है, लोग जिस तरीके से अपने स्वार्थ के पीछे भागने लगे हैं, उन डॉक्टर्स को क्या संदेश देना चाहिए?
देखिए, बुरे लोग तो हर फील्ड में हैं, पत्रकारिता में हो, डॉक्टर या हमारे मेडिकल प्रोफेशन में हो, वकालत में हो, सोसाइटी में हो, सब जगह अच्छे बुरे लोग हैं। तो हमें अच्छे लोगों को देख के ही आगे बढ़ना है, बुरे लोगों को हम लोग एग्जाम्पल ना बनाएं। तो मेरा यही मैसेज होगा कि अच्छे लोग ही समाज को बचा सकते हैं।
और आ, क्योंकि अब कोरोना काल फिर से शुरू हो रहा है सर, केसेस बढ़ रहे हैं, तो क्या लगता है कुछ ऐसे इक्विपमेंट्स आप आज सजेस्ट करेंगे लोगों को कि हमें अपने घर में रखने चाहिए जिससे तुरंत किसी भी तरह की बीमारी इमरजेंसी में जो लोग उसका इस्तेमाल कर सकते हैं?
इक्विपमेंट्स के लिए तो पल्स ऑक्सीमीटर जो है वो बहुत इंपॉर्टेंट है। हम लोगों ने देखा था कोविड काल में कि ऑक्सीजन का सैचुरेशन नापना कितना ज़रूरी होता है। अगर आप इक्विपमेंट की बात करेंगे तो पल्स ऑक्सीमीटर मैं सबको सलाह दूंगा कि अपने घर में ज़रूर रखें, क्योंकि उससे तुरंत ऑक्सीजन का लेवल पता चल जाता है। और बाकी वो जो चीज़ें थी वो आज भी वैलिड है। सोशल डिस्टेंस, फिजिकल डिस्टेंस बना के रखना है, मास्क का यूज़ करना है और सोशल गैदरिंग्स को फिर से हमें थोड़ा अवॉइड करना होगा।
डॉक्टर्स डे को आज किस तरीके से सेलिब्रेट?
डॉक्टर्स डे आज भी देख रही हैं, ओटी ड्रेस पहना हूँ, आज भी मरीजों की सेवा में लगा हूँ। सदर गया तो सदर में भी मैंने छोटे मोटे जो ऑपरेशन थे वो किए, वार्ड में राउंड लिया। वो नॉर्मल हमारे लिए तो सेवा ही धर्म है।
तो ये आप डॉक्टर अजीत को सुन रहे थे। आज भी अगर ये कहीं जाएंगे किसी प्राइवेट अस्पताल में तो एक अच्छी खासी लाखों की सैलरी मिल सकती है इनको, लेकिन फिर भी क्योंकि ranchi से हैं, ranchi के प्रति एक इनका सेंटिमेंट जुड़ा हुआ है और चाहते हैं कि जब मैंने यहीं से पढ़ाई की, यहीं से सब कुछ सीखा, तो दूसरे शहरों में जाकर आ, कैसे ये फ़ायदा दे सकते हैं, इसलिए अपने शहरवासियों के लिए काम करते हैं, लोगों के लिए काम करते हैं, गरीबों के लिए काम करते हैं, जो लोग आ, डॉक्टर्स की फ़ीस नहीं पेड कर पाते हैं, वैसे वैसे लोगों के लिए डॉक्टर अजीत काम कर रहे हैं। और इनका संदेश भी यही है कि कम से कम आ, सारे डॉक्टर्स को ऐसे काम करने चाहिए कि एक दो मरीज़ की कम से कम फ्री इलाज करें, थोड़ा कम पैसों में इलाज करें। इस तरह के संदेश के साथ डॉक्टर्स डे की उनको बहुत बहुत बधाई। धन्यवाद।
बायोम।
डॉक्टर बनने का है सपना, मगर सही गाइडेंस की है कमी, तो आए बायोम ranchi में सिर्फ मेडिकल की तैयारी के लिए एक बेहतरीन संस्थान, नीट और एम्स की तैयारी के लिए सन 2001 से मेडिकल प्रिपरेशन के लिए सबका भरोसेमंद संस्थान बायोम, हीनू एवं नगरा टोली ranchi।
The Followup.in. Like, share, and subscribe. www.thefollowup.in.